तो नमस्कार दोस्तो आज की जो मैं वीडियो में बात करने वाला हूं आज जो हमारा जो टॉपिक होने वाला माई सलुसन की जैसा कि मैंने आपको बता है कि इससे पहले कि मैंने आपको आज जो मैं आपको माई के त्रीका आपको बताने वाले हैं ये तून माई के तरीके के बारे में बात करेंगे कि अग pan करते हैं ऐसे भ dangerous थो भी पून वहाइन सबसे हमारी खं़我知道 कि मीचось की एस के मोबाईला है तो जितने भी मोबाईल थे हैं यह मुस्पली कीपेड के मोबाईल थे या बेसिक छोटे मोबाइल फोन आते हैं उसमें से अपना टू पिन का माइक लगा होता है फोर पिन का माइक सर्कुट थोड़ा साला को होता है मैं आंगे आपको बताऊंगा और आज हम लोग तू पिन का माइक के तरीका समझने वाले हैं दोस्तों मेरा नाम राग्वेन और मेटे के शुट कांगों से बात करा हूँ जहां पर आपको मोबाइल फोन लैप्टॉप इस तरीके से टेक्निकली कोस्त करा जाते हैं यहां पर बेसिक फोन तो लेकर स्मार्ट फोन एंडॉड फोन टैबलेट आइफोन सभी तरह के मोबाइ करना आपको बढ़ा जाता है यहां पर आपको एसे लेकर पूरा सारे मोबाइल फोन को रिपैर करने के तरीका है उनको हाडवे से उनको सॉफ्टर से बेसिक लिवल्स लेकर हम लोग एडवांस लिवल्स की कंप्ले ट्रेनिंग सिखाते हैं और आप जितने भी सारे जो दू और लेक беспते क्या देडंग कर रहे हैं, यहां उत्युन को छीज़ काम कर लेते हैं लेकिन दुख जेंपर लेकिन के मोबाइल फोन कहीं कहीं क्यों जैसे देशी रिपेरिंग का मतला होटा उसे देशी कहते हैं कि अपने मन साही जो दिमाग में जी लोगों ने ऑनलाइन के लिए भी जोइन किया है। कुछ लोग ऐसे थे हैं जो अपना ट्रेहनिंग सेंट्र बे आहा करके मॉबाइल फोन रेपेरिंग की कम्पलिट ट्रेहन की ले रहे हैं। ताके उनना प्लान है पूरा अप्छिक्स प्लान है कि हमको को मुबाइल फोन दे पेरिंग में काम करना है अपना बिजनेस करना ही है तो चलिए हम लोग दोस्तों चलते हैं अपने माइक सलूशन अपने टॉपिक ऊपर की माइक को कैसे रिपेर करने के तरीका क्या होता इसके बारे में आज आप इसको स्टेप बाइस टेप आपको व्य पावर आइसीस होता है कि कहा से होता है दोस्तों पावर आइसीस होता है माइक के जो ट्रैक होता है वो भी दो तरीके के होते है तूपिन का माइक जो होता है उसके ट्रैक दो तरीके से होते है मैं आपको दोनों ट्रैक के बारे मैं आपको समझाता हूं सबसे पहला तरीका ह होता है कि माइक में एक लाइन होती है इसके लाइन में ऐसे कंपनी के रजिस्टेंस लगाती है फिर कंपनी के डायोड लगाती है फिर कंपनी के डायोड लगाती है फिर सप्लाई आगे ले जाती है दूसरा ट्रेक होता है से इसमें भी कंपनी इसे रजिस्टेंस लगाती है फिर इसमें डेवर लगाती है, फिर इसमें कैपेसिटर लगाती है, फिर आंगे ले जाती है, अब यहां पर जो आपका माइक अटेच होता है, एक माइक में तुम्हारा ऐसे रेड वायर होता है, दूसरी बात क्या होता है, माइक में तुम्हारा दूसरा तार होता है, जो ब् की problem क्वता है एक्टार जो black वाला उता ये तुमारा नीगेटिव लाइन होता है मुझार 6 ऐसा होता है लेकिन कई माड कि एसे भी पाये जाते हैं जिसमें सर ईसा भी सिस्टम होता है जो सीधिया होता है वैसे दूसरा सिस्टेम है लेकिन बस फरक क्या हो जाता है कि इसका जो माइनस वाला जो ट्रेक होता है यह सर माइनस वाला ट्रेक यहां से ना हो करके यह माइनस वाला ट्रेक पूरा आपका अपना ग्राउंड हो जाता है क्या हो जाता है यह सर आपका पूरा ग्राउंड हो जाता है, निगेटिव हो जाता है, एक ट्रैक जो होता है, जो माइनस का होता है, जो आईसी के द्वारा ही चलता है, दूसरा ट्रैक जो होता है, वो माइनस का ट्रैक क्या हो जाता है, ग्राउंड हो जाता है, ग्राउंड हो जाता है, अगर उसका खराब हो जात छेलिया हम दोस्तों हम बात करते के माई को चेक कैसे करेंगे मा इक को चेक करने के तरीका क्या है यह ट्रैंट वन कि यह अध्र ट्रैक टू कि हम लोग बन टू दोनों के स्ट्रेज्ड को समझते हैं दोनों के स सीखते हैं यह दियांगा बार की भी मॉबाइल करना बैसे दिया चाहिए है को रूसरी तो सबसे पर ले आप काम करेंगे आप clock करेंगे से पो क्लीन करें किलीन करने के बाद नहीं सही होता मैं को चेक करें माइक के जो टेस्टिंग होती है उसको जब आप चेक करेंगे को भी पॉइंट को चेक करेंगे जो एक तरफ से दिख दून को मिलेगी ए इस दुफ अब अगर आट रहरा सो लेकर विछ याष्ट के बीच में वैलू आती तो उड़ा काम करता है तो बहुत धिलकी आवाज जाती है तो कस्टूमर कहता है, भाई माइक बदल तो बहुत थल्गी आवाज जारी, समझ में नहीं आ रहा है, माइक को चेंज कर दिजी, आपने नया माइक लगा दिया, अच्छा यह जो माइक अपना चलता है, तुम्हारा यूनिवर्सल माइक है, कैसा माइक भी या, यूनिवर्सल माइक है, अगर यह माइक खराब हो जाता है, तो माइक को सबसे बहुत चेक करें, सासू करें, माइक को चेंज कर दिजी, माइक आपने चेंज कर दिया, आपकी प्राब्लम जा होगई, सही होगई, आपने माइक को चेंज करने के बावजूद भी समस्या सेम है, फिर भी अब आप माइक के ट्रेक को चेक करेंगे, माइक के ट्रेक में ऐसा होता है, एक ट्रेक होता है जिसमें वैलू आती है, एक में वैलू क्या होता है, आकर के चली जाती है, वैलू आएगी, वैलू आकर के चली जाएगी, कई बार ऐसा होता है, हमको दोनों ट्रेक में वैलू मिल तो आपस है अगर नहीं देता तो पर यह बार ऐसा होता है इसके लाइन में जो रजिस्टेंस लगी होती है अगर कोई खराब हो जाता तो आपको क्या हो जाता है चेलोमटरैस आप नहीं है व्हीन 심 Выल लगाली है आप इंञाद लगोड़ी आपनलां खराब करते हैं कई बार ऐसा होता है ना लगा कर सीधे company capacitor लगा कर कही पावर आइसे जोड़ देती है यह डिपेंड करता है आपके mobile phone के कीमत पूपर अगर आपका mobile phone 52600 रुपए के Chinese mobile phone है तो उसमें बिमाग सेटा दीजिए माइनस वाले ट्रेक खराब है आप क्या करिए माइनस का अगर पिंट उफर गया चेंज करने में तो माइनस के ट्रेक उठागर ग्राउंड तो कहीं भी जम परमा दीजिए आपका काम हो जाएगा उसके बावजूद भी प्राप्लम से में माइक काम नहीं करेगा तो माइक को आप साफ सूप करें के उसको चेंज कर देंगे शमसंग के कुछ मोबाइल फोन जो गुरू बारा सो कुछ ऐसे चोटे मोबाइल फोन आते हैं जिसमें माइक के लिए चोड़ा पिंट लगा हो था कर वह खराब हो जाता तब भी माइक सबको रि इतना ही ही कि हम लोगों नहीं करेंगे ठ्रॉपिल माइक को हम लोग कैसे करेंगे रिपैर करेंगे रिप्ल मैक को इसने करें इसको होतार हुआ अब माईट को ट्रेक को चेक करने के तरीका क्या होता है इसको ट्रेक को देखे, ट्रेक देखने के बाद आप अपने बोर्ड लें बोर्ड में उसको प्रेटिकली भी चेक करें यह जितने भी मैंने आपको speaker, ringer, माईट, इसका जो मैं आपको समझा रहा हूँ इस circuit की YouTube के माध्यम से आपको बहुत सारी चीजी help मिल रही है बहुत सारे जो इस्टेंट है जो लोग वीडियो को watch कर रहे है अगर class के आपको training के वीडियो आपको मिलता है तो आप लोग अपने notes copy बना लीजिए उसको अच्छे सो note करिए अच्छे से note करने के बाद कम से कम सजी 10-20-50 class के वीडियो को note करिए note करने के बाद analyze करिए कि आपको मैं challenge के साथ में कहता हूँ सजी अगर 20-25% भी अगर आपको ना समझा है तो मेरा समझाने के तरीका भीकुल बहुत है तो आप ना सीखें लेकिन अगर इन वीडियो के माद्यम से अगर आपको सीखने को मिला है और अच्छी help मिल ले है तो आप सीखें है उतना help लेते रहें और उनको वीडियो से step by step आपको सीखते रहें इसका मैं अभी आपको आँगे कि step में आपको practical का भी वीडियो डालूँगा कि कैसे problem को हम लोग step by step आपको चेक करते हैं और कैसे repair करने के तरीका भी हम आपको बताएंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मैं असा करता हूँ कि आपको जो भी मैंने वीडियो समझाया है वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा और कोई problem कोई दिक्कत आती है तो फिर आप नीचे हमको message कर सकते हैं और हाँ अगर वीडियो के मध्यम से अगर आ वीडियो को share करें ताकि आपको इस तरीके से अपडेट्स वीडियो आपको मिलती रहे और क्लास से सम्मनित आपको जानकारी आपको मिलती रहे कि हमको mobile phone repairing का काम क्या करना आ है या कोई नहीनी चीज़ आती रहते हैं तो उसके बारे में भी मैं वीडियो आपको देता रहू क्यर तो क्यर्य वीडियो आ बता वीडियो वीडियो आ लिचUU क्यु झाँ खसना करें तो क्युमनित वीडियो लादे हुआ झाल झाल